तो हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। आपके अपने YouTube channel tech to help में तमाम किसान, तमाम व्यापारी भाइयों का स्वागत है। तो किसान भाइयों, मैं बात करूं इंदौर मंडी में प्याज का क्या भाव निकला और दिवाली में कितना धमाका हुआ है और आज का आलू प्याज लहसुन का मैं भाव भी बताऊंगा, आज का कितना आवक रहा। तो चलिए हम बताते हैं, आज का विश्लेषण शुरू करते हैं। आज है एक नवंबर 2021, ये नवंबर महीना चालू हो गया है 2021। तो आज प्याज में कितना बदलाव मध्य प्रदेश और नासिक में किसान भाइयों, चलिए हम देखते हैं। किसान भाइयों, मैं सबसे पहले बता दूं जो इंदौर मंडी में है, जो इंदौर मंडी पिछले दिनों की बात करें तो पिछले दिनों जो प्याज बिका है वो ऊपर में चौबीस सौ बिका है। पुराना प्याज अच्छे क्वालिटी का किसान ला रहे हैं, हर एक क्वालिटी का माल आ रहा है। नीचे की बात करें तो बारह रुपये, सत्रह रुपये, पंद्रह रुपये, उन्नीस रुपये और अठारह रुपये मीडियम क्वालिटी का प्याज बिक रहा है। बीस और अठारह के बीच में बिक रहा है मीडियम क्वालिटी की बात। अगर रतलाम मंडी की बात करें, बदनावर मंडी की बात करें या सुजालपुर शाजापुर मंडी की बात करें तो एक ही रेट चल रहा है, बीस और अठारह के बीच में मीडियम क्वालिटी का प्याज बिक रहा है। जो सुपर पत्ते में अच्छे क्वालिटी का माल है, जो उसको स्टॉक भी किया जा सकता है दस से पंद्रह दिन, एक महीने, वो प्याज बिक रहा है यहाँ पे चौबीस सौ से पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से। किसान भाइयों, अगर अच्छे क्वालिटी की माल की बात करें, अगर अलवर की बात करें तो किसान भाइयों, अलवर में ज़्यादातर यहाँ पे नया प्याज ही देखा जा रहा है, जो कि सेम भाव सेम पोजीशन देखा जा रहा है। किसान भाइयों, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा आवक निकलना शुरू हो गया है, जिसके कारण प्याज में जो नरमी देखने को मिल रहा था और अब भी मिल रहा है। किसान भाइयों, प्याज में नरमी देखने को प्रतिदिन मिल रहा है, जो नया प्याज का आवक ज़्यादा आने के कारण किसान भाइयों। तो आज एक नवंबर है तो नया प्याज में कुछ ज़्यादातर यहाँ पे ज़्यादा भाव देखने को नहीं मिल रहा है, जिसके कारण नरमी नीचे की तरफ रुख लिया हुआ है और दिवाली बाद भी अच्छा खासा आवक नया पुराना प्याज में देखने को मिलेगा और प्याज नीचे की ही तरफ आएगा। लहसुन की बात करें तो लहसुन में तेज़ी बिल्कुल बन रही है, जो लेट हुआ है जिसकी वजह से लहसुन में बहुत ज़्यादा तेज़ी बन रही है। अगर इंदौर मंडी की बात करें किसान भाइयों तो इंदौर मंडी एक नवंबर 2021, अगर प्याज की बात करें तो प्याज पचपन हज़ार कट्टा लगभग आज प्याज आया है। आज एक नवंबर को आलू की बात करें तो आज का आलू जो आया है दस हज़ार कट्टा लगभग आया है। आलू में भी बहुत ज़्यादा आवक देखने को मिल रहा है, क्योंकि यूपी का जो आलू है वो अट्ठारह सौ सत अट्ठारह सौ, उन्नीस सौ, तेईस सौ, चौबीस सौ बिक रहा है, जिसके वजह से आलू में भी अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बिहार, यूपी और ऑल इंडिया यहाँ का आलू बिक रहा है। जो सोना चिप्स होता है वो भी अच्छा खासा दामों में बिक रहा है किसान भाइयों। अगर लहसुन की बात करें तो लहसुन अट्ठारह सौ रुपये क्विंटल, अट्ठारह हज़ार कट्टा लगभग आज इंदौर मंडी में आया है। दिवाली का अवकाश चार ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से सात ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक मंडी समस्त रहेगा दीपावली के कारण किसान भाइयों।